किस शाषक के काल में बीका ने लगो चित्रों से मुगलिया प्रभाव लुप्त होने लगा और मारवाडी प्रभाव आने लगा इसका आंसर है ऑप्शन ए राजा गजसी के समय काल में पांडुलिपी दास्ता ने अमीर हमजा का अधिकान्ष भाग किस शाशक के काल में चित्रित हुआ आंसर है इसका ओप्षिन भी अकबर के समय में जहांगीर एक मुल्ला खो उपदेश देते हुए किसने चित्रित किया है आंसर है ओप्षिन डी बिचित्तर अबुल्हसन का व्यक्ति चित्र किसने चित्रित किया है आंसर है ओप्षिन सी दौलत ने प्रदोस दास गुपता द्वारा निर्मित मूर्ती शिल्प मदर एंड चारिल्ड किस माध्यम में है इसका आंसर है ओप्षिन ए ये कांसे में निर्मित है सूरज पुरोहित द्वारा 1992 में किस कलाकार पर व्रत्चित्र बनाया गया आंसर है इसका Option A उन्होंने बनायता मनू पारिक पर डॉकुमेंटरी यानि कि व्रत्चित्र 1973 से 1982 तक कौन सा कलाकार Government College of Art in Craft कुलकता में शिक्छक रहा आंसर है इसका Option A बिकास भटा चार जी Holy Deep किस कलाकार दोर बनाया गया चित्र है आंसर है इसका Option C मनू पारिक जी चट्टानों को काट कर मंदिर बनाने की कलाकिन शाषकों के समय से शुरू ही आंसर है इसका Option B पलव शाषन काल से शुरू ही तटस्त रंग कौन सा है आंसर है इसका Option C काला रंग है तटस्त रंग किस शाषक ने यूरूपिय कला के प्रति रुची दिखाई आंसर है इसका Option B जाहं गीर ने पश्चिम भारत के बोध विहारों का विशालतम समू कहा है आंसर है इसका ये है जुन्नार में X में 130 बोध विहार गुफाएं है गोवर्धन परवत को उठाए कृष्ण किस ने चित्रित किया है आंसर है इसका Option B ये चित्र बनाया है मिस्किन ने राजिस्थानी शेली को हिंदू शेली किस ने कहा है ये कहा है Option D एंसी महताजीन है अजन्ता के प्राचिंतम चित्र किसे शताबदी के है आंसर है इसका Option B दूसरी शताबदी के ये चित्र है नात द्वारा के पट चित्र किसे शेली में बने है आंसर है इसका option A, ये चित्र बने हैं मेवार शेली में अंतिम भोज यानि की इदालास्ट सबर चित्र का चित्रकार कौन है? ये भारती कलाकर दोरा बनाया गया चित्र है, इसे बनाया है option B, मनुपारिक जीने तामर पाशान मालवा संस्कृती के अफशेश कहां से प्राप्ट हुए हैं? आंसर है इसका option D, B और C दोनों यानि की नवदा टोली और महेशवर से पहाड़ी शेली में व्यक्ति चित्रन किस आकार में हुआ है? आंसर है इसका अंडाकार रूप में option B, गीत गोविन और कल्पसूतर का सम्मद किस धर्म से है? गीत गोविन का सम्मद है वैशनव से और कल्पसूतर का सम्मद है जैन से, आंसर है option B, किस कलाकार ने कहा मेरे साथ में जो काला रंग है उसके प्रती आकर्शन है वह अंधिरी की देन है इसका आंसर है option B ये कहा था जेराम पटेल जीन जेराम पटेल का देहान किस वर्ष हुआ आंसर है option C वर्ष 2016 में किस कला संग्रहालय ने जेराम पटेल की म्रतियों से कुछ वर समयपूर्व उनके पास उपलब्ध सभी कारी खरित लिये थे आंसर है इसका option B किरन नाडार संग्रहालय ने दिल्ली जेराम पटेल की कृती कंटूर्स 1962 कहां संग रही थे आंसर है इसका option C National Gallery of Modern Art ने दिल्ली में ये संग्रही थे जेराम पटेल द्वारा मिरमित लेंड्सकेप 1956 का कहां संग्रही थे आंसर है इसका option C National Gallery of Modern Art ने दिल्ली में ये संग्रही थे जेराम पटेल को रितकला कादमी का राष्ट्री पुरसकार कितनी बार प्राप्त हुआ आंसर है इसका option C ये पुरसकार इन्हें चार बार मिला था जेराम पटेल को डिजाइन का राष्ट्री पुरसकार कब प्राप्त हुआ आंसर है इसका option D 1976 में ये दिजाइन का राष्ट्री पुरसकार मिला था जेराम पटेल को Bombay Art Society का रज़त पदक कब प्राप्त हुआ आंसर है इसका option D, 1960 मेंने Bombay Art Society का रज़त पदक मिला था